बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल डियर स्टूडेंट्स। मैं आपका tutor Raza Latif from Government Post Graduate College Samundri Faisalabad. Course title Tensor Analysis, lecture number 10 deliver करने जा रहा हूँ। आज जो हमारा टॉपिक होगा इस लेक्चर में हम अंडरस्टैंड करने जा रहे हैं वेरी इंपॉर्टेंट एक थ्योरम होगा। तो इस थ्योरम की जो स्टेटमेंट कुछ ऐसे एग्जाम में पूछी जाती है, state and prove scalar triple product in tensor analysis. तो इससे ऑनवर्ड जो हमारे पास जो टॉपिक रह जाएंगे रिमेनिंग, जस्ट एक ही टॉपिक रह गया है टेंसर एनालिसिस का। तो आज का जो टॉपिक है वो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है और ऑनवर्ड जो इससे ऑनवर्ड हमें जो लेक्चर्स डिलीवर करना होगा उसमें हम वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट को अंडरस्टैंड करेंगे। तो एग्जाम में ये थ्योरम की फॉर्म में यानी पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टेटमेंट को अंडरस्टैंड करेंगे और स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग उसका जो प्रूव होगा उसको हम वेरीफाइड करवाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं डियर स्टूडेंट्स इसकी स्टेटमेंट की तरफ। स्टेटमेंट कुछ इस अंदाज में है, the scalar triple product theorem in tensor analysis is defined as. ये आपके पास स्टेटमेंट कुछ ऐसे होनी है, यानी इसको आपने ऑलरेडी राइट करना होता है और इसको हम फुलफिल्ड करवाएंगे, मतलब इसको आपने प्रूव करवाना है। तो ये कह लें कि तीनों स्टेटमेंट्स आपस में इक्वल होती हैं, यानी कि इसको हम क्या रीड आउट करेंगे, A dot bracket start B cross C equal होगा B dot bracket start C cross A equal होगा C dot bracket start A cross B। अब ये तीनों रिजल्ट आपस में इक्वल होते हैं। आपने इसको क्या करना है, अगर हम एक साइड को इक्वल करवा दें, मतलब आपके पास ये रिजल्ट अगर फुलफिल्ड हो जाता है तो इसी के सिमिलैरिटी में आपको इसका ये रिज़ल्ट फुलफिल्ड मिल जाएगा, ऐसे ही आपको इसका ये रिज़ल्ट फुलफिल्ड हो जाएगा। हमने इसको सिमिलैरिटी फॉर्म में चेकआउट करना होता है। तो हम जब इसको कंसीडराइजेशन में सोल्व करेंगे तो इतने रिज़ल्ट को आपने सिलेक्ट करना है और इसको हम अपने एक रिज़ल्ट की तरफ मूव करवाएंगे और इस रिज़ल्ट पे जितना भी हमारा वो रिज़ल्ट का एक क्राइटेरिया है, एक सिलसिलावार है, उसके ऊपर हम जो वर्क करेंगे ऑनवर्ड हमारा जो ऑनवर्ड जो स्टेप्स होंगे वो इसके ऊपर, यानी कि ये रिज़ल्ट पूरा हो जाएगा और ये भी रिज़ल्ट पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो हमें कंप्लीट जो टास्क है इस पे वर्क करना है, यानी सारा रिजल्ट हमने इसके ऊपर परफॉर्म कर रहे होना है। तो नेक्स्ट आपके पास ये भी आ जाएगा और ये भी हो जाएगा, ठीक है ना। तो प्रूफ करते हैं डियर स्टूडेंट्स।
Prove कुछ ऐसे है, the scalar triple product A cross B dot C, ये मैंने ऐसे लिया है कि जो आपके पास ये स्टेटमेंट में है ना A dot into B cross C, इसका मैंने डॉट क्रॉस को इंटरचेंज करवाया हुआ है, यानी कि आपने इसको जो प्रूफ करना है क्रॉस डॉट को इंटरचेंज करके प्रूफ करना है, क्योंकि एंड पे जाकर जब मैं आपको कंप्लीट रिजल्ट फुलफिल करवा दूंगा, यानी कंप्लीट रिजल्ट वेरीफाइड एक्यूरेट करवा दूंगा, तो एंड पे जाकर एक मैंने रूल अडॉप्ट करवाना है ताकि आपको आइडियलाइज हो जाए कि जो आपके पास डॉट क्रॉस होता है वो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट में इंटरचेंजेबल होता है, इसलिए मैंने ये डॉट क्रॉस को इंटरचेंज करवा के सोल्व करवा रहा हूँ। तो ये लिखा हुआ है the scalar triple product A cross B dot C is defined as, तो आपके पास ये कुछ ऐसे हो जाएगा Tensor Analysis में A cross B dot C जो है, यानी ये जो कंप्लीट रिजल्ट कुछ ऐसे इक्वल होगा इंडिसेस फॉर्म में ए क्रॉस बी ब्रैकेट में जो इंडिसेस सबस्क्रिप्ट होगा I dot C into I। Dot product में जब आपके पास फर्स्ट रिजल्ट और जो सेकंड रिजल्ट होगा इनका जब आपने डॉट लेना है तो सेम इंडिसेस ले रहे होते हैं, उसको आप आई इंडिसेस में ले लें, जे इंडिसेस ले लें, के इंडिसेस ले लें, it's upon your own choice. लेकिन हमने इंडिसेस वो लेने होते हैं जो स्टार्टिंग पे शुरू हो रहे होते हैं, यानी स्टार्टिंग पे जो हमारे पास इंडिसेस है उसी को ले रहे होते हैं। स्टार्टिंग पे आपको पता है कि आई आता है, बाद में जे आता है, फिर के आता है, तो आप जे से पहले के नहीं लेंगे, ठीक है, आप ओनली ऑन I को ट्रीट करवाओगे, ठीक है। तो ये मैंने राइट किया हुआ है कि where I is the dummy index, I जो है ये रिपीटेड इंडिसेस में आ रहा है इसलिए डमी है। तो जब भी डॉट होगा, एक ये भी बात ध्यान में रखिएगा सभी स्टूडेंट्स <clears throat> कि ये जो आपके पास ए क्रॉस बी जो ब्रैकेट में इसका डॉट ले रहे हैं सी के साथ, तो ए क्रॉस बी आपके पास सेम इंडिसेस में आप आई अगर ले रहे हैं तो जो सी होगा वो भी आई में लेना होगा, इसीलिए उसका डॉट प्रोडक्ट ओपन लाइज हो जाता है, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है I dot into C into I subscript के अंदर, तो ए क्रॉस बी के सबस्क्रिप्ट में आई है और सी के सबस्क्रिप्ट में भी आई हो रहा है, तो आई इसमें देखिए दो बार आ रहा है, यानी कि 2 टाइम्स रिपीटेड है, तो इसको हम कह देंगे डमी इंडेसेस। नेक्स्ट हमने अब अपनी सुपोजिशन की तरफ जाना है, मतलब हम कुछ सपोज करेंगे, लेट करेंगे कि जो आपके पास ये डॉट प्रोडक्ट है इसको आगे किस अंदाज में लेके जाया जाता है। तो ये हमारी सुपोजिशन, इसको हम कंट्रेरी लेके जा रहे हैं। Let us we suppose that A cross B into जो सबस्क्रिप्ट आई है इक्वल होगा लीवी स्वीटा सिंबल यहाँ पर हम अप्लाई करवा रहे हैं, ठीक है। तो आपने A cross B subscript I को लीवी स्वीटा में लेके जाना है। अब ये कैसे ओपन होगा ये ज़रा अंडरस्टैंड कर लें। लीवी स्वीटा का सिंबल आपके पास ये ऐसे होता है, एप्सिलॉन सबस्क्रिप्ट में आपने 3 इंडिसेस सिंबल लेने हैं। तो आपके पास देखें डॉट में आपने आई लिया हुआ है, तो आई से ऑनवर्ड आपके पास 2 और इंडिसेस चाहिए, टोटल 3 क्रिएट करने हैं। 3 क्रिएट करने के लिए आई के साथ आपको जे लेना है, फिर आपने के ले लेना है, ठीक है। टोटल ये हो गए 3।
फिर इस लेवी-सिविटा सिंबल के साथ आपने क्या करना है कि ए क्रॉस बी के सबस्क्रिप्ट को पूरा करना है, कंप्लीट करना है। तो ये ऐसे हो जाएगा कि ए सबस्क्रिप्ट आई को आप ऑलरेडी लिख चुके हो, तो यहाँ पर ए के सबस्क्रिप्ट में आ जाएगा जे, ऐसे ही बी के सबस्क्रिप्ट में आ जाएगा के। ठीक है, इसको हमने सपोज कर लिया B in Levi Civita term. Levi Civita term भी कह सकते हैं, या फिर यहाँ पे ये भी कहा जा सकता है कि लेवी-सिविटा सिंबल। उसके बाद आपने इस रिजल्ट को जो आपने सपोज किया हुआ है इसके साथ डॉट प्रोडक्ट लेना है सी आई का, क्योंकि आपको A cross B indices I के साथ डॉट प्रोडक्ट सी आई को इंक्लूड करवाना है जो कि आपके रिजल्ट में एग्जिस्टेबल है, इसलिए आपने यहाँ पर राइट कर देना है taking dot product of C I on both sides. तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा, A cross B subscript I dot, ये देखें सी आई को आपने लेफ्ट साइड पे लिख दिया, ऐसे ही हम epsilon I j k A j B k dot C I को आपने राइट हैंड साइड में लिख दिया, यानी डॉट प्रोडक्ट जो सी आई है उसको आपने लेफ्ट और राइट दोनों साइडों में लिख दिया है। अब अगला वर्क हमारे पास देखिए कि जो लेफ्ट हैंड साइड है ये आपके जो आपने प्रूफ करना है ये वो रिजल्ट बन रहा है, लेकिन इसकी दूसरी साइड जो है उसको आपने फुलफिल करवाने के लिए कुछ रिजल्ट्स लगाने हैं ताकि ये भी आपके पास परफेक्ट प्रूफ हो जाए। ठीक है, अब देखते हैं इसके ऊपर क्या होता है। तो epsilon I j k A j B k dot C I है जो, इसके ऊपर हमने अप्लाई अब करना है लेवी-सिविटा सिंबल, क्योंकि आपके पास यहाँ पर epsilon I j k only on one time आ रहा है, आपको एक और लेवी-सिविटा चाहिए, यानी कि दो लेवी-सिविटा आएंगे तो आपने उसको क्लोजर मतलब उसको क्लोज करेंगे एक रिजल्ट के तहत, प्रॉपर्टी के तहत। तो इसके लिए आप अप्लाई करें, देखें applying Levi Civita properties then we get, तो आपके पास ये कुछ ऐसे आ जाएगा, A cross B dot C equal हो जाएगा epsilon I j k A I B j and C k। ठीक है, ये मैं आपको बताता हूँ ये मैंने कैसे राइट किया हुआ है। लेवी-सिविटा प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग क्या हुआ कि एप्सिलॉन आई जे के जो है इसके इंडिसेस में यहाँ पर क्या है आई, यहाँ पर है जे, यहाँ पर है के। तो आई वाला सबस्क्रिप्ट देखें आपके पास कहाँ पर है सी के साथ, जे वाला किसके साथ है ए के साथ, के वाला किसके साथ है बी के साथ। तो आपने इनको कह लें कि एक अरेंजमेंट में राइट कर देना है, तो आपके पास कुछ ऐसे स्टेटमेंट बन जाएगी। अगर आप गौर करें एप्सिलॉन आई जे के जो आई है उसके पास स्टार्टिंग सबस्क्रिप्ट की फॉर्मेशन का जो सिंबल है वो आपने ए राइट करना है। हालांकि इससे अबव स्टेप में ये जो आई है वो सी के साथ था, लेकिन हमने इसको अटैच करना है ए के साथ ताकि इसकी अरेंजमेंट बन जाए। ठीक है, और जो जे है ये आपके पास प्रीवियस स्टेप में देखें आप जे ए के साथ था, लेकिन इसको हमने बी के साथ लिखना है, तो ये ऐसे हो जाएगा। ये लेवी-सिविटा की प्रॉपर्टी अप्लाई कर रहे हैं इसलिए ऐसे हो रहा है। और सी जो है ये के के साथ अटैच हो जाएगा, हालांकि प्रीवियस स्टेप में सी जो है आई के साथ जुड़ा हुआ था।
ठीक है ना। आई के साथ जो अरेंजमेंट है लेविस वीटा की प्रॉपर्टी ए के साथ जुड़ जाएगी, जो जे की प्रॉपर्टी होगी वो बी के साथ जुड़ जाएगी, और जो के की प्रॉपर्टी होगी वो सी के साथ जुड़ जाएगी। होपफुली अंडरस्टैंड कर लिया होगा सभी स्टूडेंट ने। तो जब आपने ये ऐसे लेविस वीटा की प्रॉपर्टी अप्लाई कर दी तो आपने इसे कह देना है कोई ये नंबर 1। अब हमने सेम इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करना है, तो लिखेंगे सिमिलरली। अब हमें मालूम करना है B cross C dot A, तो लेविस वीटा की प्रॉपर्टी अप्लाई कर दें, एप्सिलॉन आई जे के, तो बी वाला जो होगा ये बनेगा बी जे, और जो सी होगा सी वाले के साथ बनेगा सी के, और जो ए वाला होगा इसके साथ बनेगा ए आई, ठीक है ना। इसको हमने कह देना कोई ये नंबर 2। फिर ऑनवर्ड इस ऐसे ही हमने C cross A dot B के लिए रिजल्ट लिखना है, तो इसके भी लेविस वीटा प्रॉपर्टी होल्ड करवाओगे, एप्सिलॉन आई जे के, सी वाले के साथ के जुड़ जाएगा, ए वाले के साथ आई जुड़ जाएगा, बी वाले के साथ जे अटैच्ड हो जाएगा, ठीक हो गया। इसको हमने कह देना कोई ये नंबर 3। अब हम करेंगे इनका कंपेयर। अब कंपेयर आपने करना है 1, 2 एंड 3 का। तो जब आप कंपेयर करेंगे तो comparing 1 and 2 we get, आपके पास ये तीनों रिजल्ट आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। अगर आप गौर करें तो कोई नंबर 1, ये कोई नंबर 1 थी, ये वाली, ये कोई नंबर 1 जो है, ये जो आपके पास राइट हैंड साइड वाला पोर्शन है, कोई नंबर 2 में भी राइट हैंड साइड वाला पोर्शन है, ये सेम है। ऐसे ही कोई नंबर 3 में देखें, कोई नंबर 3 का भी जो राइट हैंड साइड है ये भी इक्वल है 1 एंड 2 के हवाले से। तो इसलिए जब आप इसका कंपेयर करेंगे तो आपके पास we get result बन जाएगा A cross B dot C equal हो जाएगा B cross C dot A और इक्वल हो जाएगा C cross A dot B, यानी कि ये आपस में तीनों के तीनों रिजल्ट्स जो हैं फुल फिल्ड हो जाएंगे, यानी हमारे पास ये प्रूव्ड हो जाते हैं। अब यहाँ पर हमने जो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो वहाँ पर मैंने जो ब्रैकेट वाला पोर्शन था वहाँ पर मैंने डॉट रखा है और क्रॉस बाहर था, ठीक है। आपने यहाँ पर डॉट क्रॉस को इंटरचेंज करवाना है, यहाँ पर प्रॉपर्टी की मैंने लिखी हुई है एज we know that, ये लिखा हुआ है as we know that in scalar triple product and cross are interchangeable. It's mean कि जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट होता है इसमें डॉट और क्रॉस की जो प्रॉपर्टीज़ है ये आपस में इंटरचेंज कर जाती हैं, ठीक है। यानी डॉट क्रॉस आपस में कह लें अल्टरनेट हो जाएंगे, it's no issue. तो आपके पास क्या होगा, ये जो ब्रैकेट वाला क्रॉस है ये बाहर चला जाएगा और जो बाहर वाला डॉट है वो अंदर आ जाएगा। तो ये आपके पास कुछ ऐसे हो जाएगा, A dot into B cross C equal हो जाएगा B dot into C cross A और इक्वल हो जाएगा C dot A cross B। और यही आपके पास स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट की स्टेटमेंट है।
तो ये फाइनली हमने इसको Prove कर दिया है। Hence which is the required proved of our scalar triple product theorem. Hopefully dear students, आज के लेक्चर को सभी स्टूडेंट ने बहुत अच्छे अंदाज में अंडरस्टैंड कर लिया होगा। अगर फिर भी किसी स्टेप में कोई कन्फ्यूजन हो, क्वेश्चन कर सकते हैं, इंशाल्लाह अच्छे अंदाज में गाइडलाइन दी जाएगी। तो ख्याल रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड स्टे ब्लेस्ड।